नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि बीते दिनों के साथ साथ दोस्तों हर एक चीज की जो रेट है, रेट दोस्तों तेजी से बढ़ रहा है। मतलब सबके रेट बढ़ रहा है और बढ़ती रेट के साथ आपकी बजट भी डाउन होते जा रहा है। कि अगर आप अपने घर में पेंट करने के लिए सोच रहा है दोस्तों, तो क्या आपको पता है कि इस टाइम पेंट करने का रेट कितना होगा, खर्चा कितना होगा, पूरा घर पेंट करने के लिए आपका पूरा खर्चा कितना होगा पेंट का और दोस्तों लेबर चार्ज। इसीलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे एक प्रॉपर तरीका से पेंट करने के लिए आपका कितना खर्चा होगा। क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि पेंट करने के लिए भैया चार तरह की पेंट आपको करना होगा, तभी जाके आपका प्रॉपर तरीका से पेंटिंग का प्रोसेस कंप्लीट होगा। और इन चार पेंट में से दोस्तों सबसे पहले आपको White Cement का दो कोट करना है, उसके बाद दोस्तों wall putty का दो कोट करना है, उसके बाद जाके दोस्तों आपको दो कोट का primer लगाना है और उसके बाद दोस्तों जाके आपको एक अच्छा सा पेंट करना है दो कोट का। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहे तो इसमें White Cement को कट कर सकता है और दोस्तों primer का दोस्तों एक कोट यूज कर सकता है। लेकिन दोस्तों अगर आप प्रॉपर तरीका से दोस्तों पेंट का फिनिशिंग चाहता है तो मेरे भाई इन चारों को आप दो दो कोट करके करना। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको सही में दिखाएंगे इन चारों पेंट करने के लिए टोटल कॉस्ट आपका कितना आएगा, लेबर का कॉस्ट आपका कितना आएगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे White Cement की, क्योंकि दोस्तों पेंट करने से पहले सबसे पहले भाई आपको White Cement का यूज करना है।
तो दोस्तों सबसे पहले हम निकालेंगे एक रूम में हमारा पेंट करने में कितना खर्चा आएगा, क्योंकि दोस्तों जाहिर सी बात है अगर एक रूम का हमारा पूरा कैलकुलेशन निकल गया तो पूरा हमारा घर का कैलकुलेशन निकल जाएगा कि पेंट करने में भैया हमारा कितना खर्चा आएगा। तो दोस्तों मान लीजिए हमारा एक रूम 600 स्क्वायर फीट है और इसी को हम लोग अभी कैलकुलेट करने वाला है।
तो दोस्तों एक किलो White Cement का प्राइस होता है लगभग दोस्तों सत्रह रुपया और दोस्तों एक किलो White Cement में आपका पंद्रह स्क्वायर फीट दो कोट का वाल दोस्तों आराम से कवर होता है। तो इसी हिसाब से दोस्तों 600 स्क्वायर फीट आपका वाल में 40 किलो दोस्तों White Cement का जरूरत होता है और 40 किलो White Cement का बाजारी मूल्य होता है दोस्तों 680 रुपया। तो दोस्तों कुल मिलाकर हमारा 600 स्क्वायर फीट एक रूम का हमारा 680 रुपया का खर्चा हुआ White Cement का। अब दोस्तों बात करेंगे wall putty की। तो दोस्तों wall putty होता है दोस्तों एक किलो wall putty लगभग दोस्तों 22 से 25 रुपया में आराम से दोस्तों मिल जाता है। और दोस्तों एक किलो wall putty में आपका 12 से लेकर 15 स्क्वायर फीट आपका वॉल कवर देता है दो कोट का। तो दोस्तों अगर हम मान लें कि 12 स्क्वायर फीट हमारा एक किलो का कवर देगा तो दोस्तों 600 स्क्वायर फीट वॉल
दो कोट लगाने के लिए हमारा 50 किलो wall putty की दोस्तों ज़रूरत होता है। और दोस्तों 50 किलो wall putty का बाजारी मूल्य होता है दोस्तों 1250 रुपया। तो दोस्तों कुल मिलाकर हमारा 600 स्क्वायर फीट एक रूम का दोस्तों पुट्टी का खर्चा आता है 1250 रुपया। अभी दोस्तों बात करेंगे primer की। तो दोस्तों बाजार में primer लगभग 150 रुपया लीटर पर मिल जाता है और एक किलो primer में दोस्तों 160 से लेकर 170 स्क्वायर फीट आपका वॉल कवर देता है। तो इसी हिसाब से दोस्तों हमारा 600 स्क्वायर फीट एक रूम का primer चाहिए दोस्तों चार लीटर। और चार लीटर दोस्तों primer का बाजारी मूल्य होता है अगर 170 रुपया लीटर है तो 600 रुपया। तो दोस्तों कुल मिलाकर हमारा primer का कॉस्ट हो गया 600 स्क्वायर फीट का 600 रुपया ही खर्च आएगा। अभी बात करेंगे दोस्तों पेंट के बारे में। तो दोस्तों बाजार में पेंट काफ़ी ज़्यादा अलग अलग किस्म की मिल जाता है। 150 से लेकर दोस्तों हज़ार रुपया लीटर भी पेंट देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों जनरली हम 180 के हिसाब अभी लगाने वाला है। तो दोस्तों 180 एक लीटर का प्राइस होता है। तो दोस्तों आपको एक चीज़ मैं बता दूं कि एक लीटर पेंट में दोस्तों 80 स्क्वायर फीट आपका वॉल कवर देता है। तो इसी हिसाब से दोस्तों हमारा 600 स्क्वायर फीट वॉल में 7.5 यानी कि दोस्तों साढ़े सात लीटर पेंट हमें चाहिए दो कोट का। और दोस्तों साढ़े सात लीटर पेंट का बाजारी मूल्य होता है दोस्तों तेरह सौ पचास रुपया। तो दोस्तों हमारा कुल मिलाकर पेंट का खर्चा आता है दोस्तों White Cement का छह सौ अस्सी रुपया, wall putty का दोस्तों बारह सौ पचास रुपया, primer का आता है छह सौ रुपया और दोस्तों दो कोट पेंट का आता है तेरह सौ पचास रुपया। अभी अगर दोस्तों सभी को एक साथ जोड़ा जाए तो हमारा पेंट का खर्चा आता है दोस्तों तीन हजार आठ सौ अस्सी रुपया छह सौ स्क्वायर फीट वॉल का। अभी दोस्तों बात करेंगे लेबर कॉस्ट के बारे में। तो दोस्तों क्या होता है, हर एक स्टेट में अलग अलग लेबर चार्ज होता है। लेकिन दोस्तों अगर जनरली से एक बात किया जाए तो दोस्तों आठ से लेकर दस के बीच में आपका एक स्क्वायर फीट पेंट का लगेगा। तो इसी हिसाब से दोस्तों अगर हम लोग नौ रुपया मान के चले तो दोस्तों अगर नौ को 600 से डिवाइड किया जाए तो दोस्तों हमारा लेबर कॉस्ट आएगा पाँच हज़ार चार सौ रुपया और पेंट का कॉस्ट दोस्तों आया था तीन हज़ार आठ सौ अस्सी रुपया। अभी दोस्तों इन दोनों को अगर जोड़ा जाए तो नौ हज़ार दो सौ अस्सी रुपया, यानी कि दोस्तों हमारा 600 स्क्वायर फीट वॉल पेंट करने के लिए नौ हज़ार दो सौ अस्सी रुपये का ज़रूरत है। अभी दोस्तों अगर बात किया जाए कि एक स्क्वायर फीट में हमारा कितना दोस्तों खर्च आएगा पेंट करने के लिए। तो दोस्तों 9280 के हिसाब से अगर जोड़ा जाए तो दोस्तों एक स्क्वायर फीट हमारा वॉल पेंट करने में टोटल कॉस्ट आएगा लेबर को मिलाकर पंद्रह रुपया पर स्क्वायर फीट। यही होता है दोस्तों पेंट करने का असली कॉस्ट। तो दोस्तों यहाँ से आप लोग थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकता है आपका घर जितना भी स्क्वायर फीट है पंद्रह स्क्वायर फीट के हिसाब से अगर आप बजट में रखेंगे तो बिल्कुल दोस्तों आप सही में रहेंगे।